प्यारे बच्चों, हम पूरा दिन किसी न किसी रूप में जल का उपयोग करते रहते हैं। घर में कोई भी काम हो, खाना बनाने की बात हो, नहाने की बात हो, कपड़े धोने की बात हो, हम पानी का उपयोग लगातार करते हैं। परंतु उस पानी का क्या होता है जिसे हम उपयोग करने के बाद बेकार समझकर फेंक देते हैं? वो पानी कहाँ जाता है? आज हम उसी पानी, उसी जल की कहानी जानेंगे, यानी अपशिष्ट जल की कहानी, waste water story. झाग से भरपूर तेल मिश्रित काले भूरे रंग का जल जो सिंक, शौचालय, लॉन्ड्री आदि से नालियों में जाता है, वह अपशिष्ट जल कहलाता है। Rich in lather mixed with oil, black brown water that goes down the drains from sinks, showers, toilets, laundries is dirty and it is called waste water. प्यारे बच्चों, जल हमारी जीवन रेखा है। Water is our life line. साफ पानी हमारी मूलभूत आवश्यकता है, यानी बिना साफ पानी के हम जिंदा नहीं रह सकते हैं। आइए जानते हैं साफ पानी के विभिन्न उपयोग। जैसा कि आपको पता ही है, साफ पानी का उपयोग तो हम सभी करते हैं अपने घरों में, स्कूलों में, ऑफिस में, बाज़ार में, हर जगह। तो अब हम बनाएंगे साफ पानी के उपयोग की सूची, स्वच्छ जल के उपयोग। बीच में हमने एक बड़ा सा वृत्त बनाया है जिसमें लिखा है स्वच्छ जल के उपयोग, और साइड में छोटे-छोटे सर्कल बनाए हैं। इनमें आप भरेंगे कि स्वच्छ जल के उपयोग आप क्या-क्या करते हैं। जैसे हमने लिखा है पेयजल यानी पीने के लिए, इसके अलावा नहाने के लिए, खाना बनाने के लिए, और आगे आप सोचेंगे और इस सूची को पूरा करेंगे। Let us make a list of use of clean water that we use in our daily life, in our houses, homes, schools, offices and in bazaars. We have make a big circle in which we have written uses of clean water.
And in small circles we have written drinking. Similarly, you can write for what, for bathing, for making food, for washing clothes and so on. So complete the list at your own. प्यारे बच्चों, ये बड़े दुख की बात है कि सभी लोगों को साफ और स्वच्छ जल नहीं मिल पाता है। एक रिपोर्ट के अनुसार एक अरब से अधिक लोगों को साफ सुरक्षित पेयजल उपलब्ध नहीं है। इसके कारण विश्व की जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग जल के कारण होने वाले रोगों से पीड़ित रहता है और उनकी मृत्यु भी हो जाती है। पीने का पानी लाने के लिए कई क्षेत्र में महिलाओं और लड़कियों को कई कई किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ता है। पीने का पानी अब एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। और मैं एक आपको बड़ी खास बात बताऊं, बुद्धिजीवी लोग कहते हैं कि आने वाले समय में अगर विश्व युद्ध हुआ तो वो पानी के लिए होगा। तो आप समझ रहे हैं कि पानी कितना कीमती है। Dear students, unfortunately clean water is not available to all. According to a report, more than 1 billion of our fellow human beings have no access to safe drinking water, and due to this a large number of water related diseases and even deaths occurs. हम जानते हैं कि जनसंख्या वृद्धि, प्रदूषण, औद्योगिक विकास, कुप्रबंधन और ऐसे ही अन्य कारणों के कारण ताज़े पानी की कमी हो रही है। इसी कारण हर वर्ष 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। We celebrate World Water Day on 22nd of March every year. संयुक्त राष्ट्र की जनरल असेंबली ने 2005 से 2015 की अवधि को जीवन के लिए जल पर काम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दशक के रूप में घोषित किया है। The General Assembly of the United Nations proclaimed the period 2005 to 2015 as the International Decade for Action on Water for Life, जिसका उद्देश्य ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सुरक्षित पेयजल उपलब्ध करवाना है। To provide more and more people safe drinking water. आप देख रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय दशक जीवन के लिए जल का लोगो। पानी की सफाई, जो पानी हम उपयोग कर चुके होते हैं उसके अंदर से जो कूड़ा कचरा है, गंदगी है, यानी जो प्रदूषक हैं, अगर हम उन्हें अलग कर दें तो जल की सफाई हो जाएगी। इस अपशिष्ट जल के उपचार को हम सामान्य रूप से वाहित मल उपचार कहते हैं।
Cleaning of water is a process of removing pollutants before it enters a water body or is reused. This process of wastewater treatment is commonly known as sewage treatment. हमारे द्वारा बहाया गया वाहित मल जिसमें अधिकांश पानी होता है, जिसमें घुले हुए और निलंबित अपद्रव्य होते हैं, ये अपद्रव्य संदूषक कहलाते हैं, यानी बुरे पदार्थ जिनसे पानी प्रदूषित होता है। Sewage is a liquid waste. Most of it is water which has dissolved and suspended impurities. These impurities are called contaminants. प्यारे बच्चों, हम अपने घर के आसपास, स्कूल या सड़क पर किसी खुली नाली में बहते हुए वाहित जल का निरीक्षण करें और उसके रंग, गंध या किसी अन्य अवलोकन को नोट करें और एक सूची बनाएं, जो हमारा संदूषक सर्वेक्षण है, जिसमें वाहित मल किस प्रकार का है, वो कहाँ से पैदा हुआ है, उसमें संदूषक पदार्थ कौन-कौन से हैं। जैसे रसोई घर से निकला हुआ पानी, उसमें किस प्रकार के संदूषक पदार्थ होते हैं, जैसे हमारे सब्जी के कोई टुकड़े, चावल के कोई दाने। इस तरह की सूची आप बना सकते हैं कि किस किस पानी में कौन-कौन से संदूषक हैं, यानी इम्प्योरिटीज़ हैं। प्यारे बच्चों, वाहित मल एक जटिल मिश्रण होता है जिसमें कई प्रकार की अशुद्धियाँ होती हैं। आइए जानते हैं कौन-कौन सी अशुद्धियाँ होती हैं। सबसे पहले कार्बनिक अशुद्धियाँ, जैसे मानव मल, जैविक अवशिष्ट पदार्थ, तेल, यूरिया, मूत्र, पीड़कनाशी, शाकनाशी, फल और सब्जियों का कचरा आदि। दूसरी होती हैं अकार्बनिक अशुद्धियाँ, जैसे नाइट्रेट, फॉस्फेट, धातु इत्यादि। कुछ इसमें पोषक तत्व भी होते हैं, जैसे फास्फोरस और नाइट्रोजन युक्त पदार्थ। इस पानी में जीवाणु भी पाए जाते हैं जो हैजा और टाइफाइड जैसे रोग उत्पन्न करते हैं, और कुछ और सूक्ष्म जीव होते हैं इसमें जो पेचिश आदि रोग उत्पन्न करते हैं। In sewage, organic impurities are human faeces, animal waste, oil, urea, pesticides, herbicides, fruit and vegetable waste. Also in inorganic impurities, nitrates, phosphate of metals. There are some nutrients in also phosphorus and nitrogen. Bacteria and other microbes such as which cause cholera and typhoid, etc.